राम राम, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सीमास किचन में। आप सभी के साथ आज मैं बेसिक मसाले, जो लगभग कई सब्जियाँ इससे बना पाएँगे आप लोग, इसे स्टोर करके रख सकते हैं एक हफ़्ते तक। तो इसमें प्याज है, लहसुन है, अदरक है, मिर्च है और टमाटर है। इनको सबको एक साथ में हम पीस लेंगे। इसमें आप कम ज़्यादा कुछ भी कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो इन्हें हम पीस लेंगे और कढ़ाई में तेल डालेंगे, जीरा, हींग, तेज़पत्ता, लौंग, इलायची और काली मिर्च और मसाले। इन मसाले को डाल के ढक के थोड़ी देर तक इसे भुन, भुनने के बाद ढक देंगे। ढक ढक के पकाएँगे क्योंकि नहीं तो छींटा थोड़ा सा शुरू में जाता है, फिर खोल के भी कर सकते हैं। इस, इसमें धनिया, हल्दी, नमक और कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च तीखी होती नहीं है, कलर अच्छा देती है ये। धनिया दो चम्मच, हल्दी एक चम्मच, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग और कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच। इसे अच्छे से भुनेंगे जब तक कि तेल ऊपर न आ जाए। इसके साथ में मैं आप लोगों के साथ में दो सब्जियाँ शेयर कर रही हूँ, काजू मटर मलाई और मेथी मटर मलाई। दोनों सब्जियाँ आप लोगों के साथ बना के दिखाती हूँ अभी। मसाले को अच्छे से भुनें जब तक कि तेल पूरी तरह से ऊपर न आ जाए। साइड में देखिए ऑयल ऊपर आ गया है। इसे कटोरी में निकाल के आप ठंडा हो जाए तो फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। और अभी मटर मैंने डाल दिया, ये काजू मटर मलाई बना रही हूँ। थोड़ी देर भुनने के बाद में काजू डाल देंगे। और चार काजू और मलाई दोनों को एक साथ हल्का सा ब्लेंड कर लेंगे इसमें डालने के लिए।
पानी अपने हिसाब से डालें, कम या ज़्यादा। उबल जाने दें एक बार। उबल जाने के बाद में काजू और मलाई को जो हमने पीस लिया है उसको डाल देंगे। चार या पाँच काजू से ज़्यादा न डालें पीसने में। ऑयल ऊपर आ गया है, बस सर्व करें। कसूरी मेथी डाल दिया ऊपर से। ये मेथी मटर मलाई, मेथी को छो नरम नरम पत्तियाँ निकाल डंठल अलग कर लें, जिस, जिससे अच्छा बने, उन्हें काट लें। ऑयल, ज़रा सा ऑयल डालें, जीरा डाल के मेथी डाल दिया, मटर डाल दिया, तो थोड़ी देर ढक के पक जाए। अभी जो हमने मसाले बनाए हैं उस मसाले को थोड़ा सा डाल के मिला लें अच्छे से। सिर्फ मलाई को थोड़ा सा फेंट कर इसमें मिला लें। ऑयल ऊपर आ जाने तक ढक के कम आंच पे पका लें। गर्मा गर्म सर्व करें।